नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परिचे दोस्तु पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में कुछ एक बेहद ही महतोपून जानकारियों को ले करके जहां दोस्तों आज का हमारा ये एपिसोड इलाइची के फायदों से रिलेटेड है इलाइची हर भारतिये के घर में पाई जाती है यह माउथ फ्रेशनर एवम मसाला होता है जो कई तरह के व्यंजन में डाला जाता है इलाइची का स्वाद अलग तरह का होता है इससे ये सभी को भाता है इसके बहुत से स्वास्ते वर्धक फायदे भी हैं जिसके बारे में हम चर्चा करेंगे इलाइची दो तरह की होती है बड़ी इलाइची छोटी इलाइची बड़ी इलाइची सबसे पहले इसके बारे में जानते हैं इसे माउथ फ्रेशनर के रूप में इस्तेमाल नहीं करते हैं या खाने में मसाले के रूप में उप्योग होती है या एक तरह का बड़ा मसाला है जो गर्म मसाला में एहम भूमी का निभाता है छोटी इलाइची के बारे में अब जानते हैं यह माउथ फ्रेशनर है जिसे खाने के बाद सभी लेते हैं इसे मीठा में उप्योग करते हैं क्यूंकि यह अलग तरह का स्वाद देती है एवं इसकी सुगंध अब को आकरशित करती है अब आएए हम जानते हैं कि इलाइची में कौन-कौन से पोशक्तत्व पाए जाते हैं आयरन, विटामिन C, नियसीन, रिबोफलेविन, पोटेशियम, मैगनेशियम, कैल्सियम यह सारे गुन पाए जाते हैं भोजन में स्वाद के साथ साथ देता है, पाचन सही करता है, यह मुह की दुरगंद को भगाता है, इनीमिया को दूर करता है, आए तो हम अब स्टार्ट करते हैं इलाइची के फायदों से रिलेटेड जानकारियों को, पाचन तंत्र को सबसे पहले तो यह मजबूत करता है, हर भारते खाने के बाद अपन कम होती है, साथ ही पेट के अंदर की सुजन कम करती है, इलाइची से गैस, एसीडीटी, खराब पेट की शिकायत दूर हो जाती है, छोटा टुकडा अदरक, दो से तीन लोंग, तीन से चार इलाइची, एक चमच, धना, इन सब को पीस कर चून बना लें, इसे रोज खाने क के बाद एक चमच पानी के साथ खाएं, पाचन से जुड़ी सारी परिशानी दूर हो जाएगे आपकी, इसके बाद आते हैं दूसरे फायदे पर इलाइची के, सर्दी खराश को दूर करती है, जी हाँ, सर्दी की वज़ह से कई बार गले में बहुत दर्द होता है, और अच्छी समय में आराम मिलेगा, इलाइची गर्म करती है, जिसके सिवन से शरीर में गर्महट बढ़ती है, एवं सर्दी खांसी से आराम मिलता है, कपकी भी परिशानी दूर होती है, तीसरा हिचकी बंद कर देती है, जी हाँ, इंसान को कभी भी आचानक हिचकी आने लगत होती है, जिससे परिशानी महसूस होने लगती है, इसे बंद करने के लिए बस आपको एक इलाइची मुह में दबानी है, इसे चबाते रहिए, कुछ देर में हिचकी खुद बखुद गायब हो जाएगी, इसके बाद चोथा फायदा है, इसका बलड प्रेशर को ये कंट्र जरूर करना चाहिए, विशयले पदार्थों को ये शरीर से बाहर निकालता है, ये इसका पांचवा फायदा है, शरीर के अंदुरूनी सफाई उतनी ही जरूरी है जितनी की बाहरी, हम बाहरी सफाई का तो पूरा ध्यान रखते हैं, लेकिन शरीर के अंदर की सफाई कभी भी नहीं करते या फिर उसके बारे में सोचते हैं, कुछ भी अटर सटर खाते रहते हैं, टैंकर की तरह सब भरते जाते हैं शरीर के अंदर, आपको अंदुरूनी सफाई का आसान तरीका बताता हूं है, आपको रोज बस एक इलाइची खानी है, इससे किडिनी से सारे मददगार है, इलाइची के दानों को 2-3 बादाम एवं 2-3 पीस्ते के साथ 2-3 चमच दूध डालकर पीस लीजिए, इसके बाद एक गलास दूध में इसे मिलाकर आधा होने तक गाढ़ा कीजिए, फिर इसमें मिश्री मिलाइए और खाईए, ये बच्चों के लिए बहुत ही फायदे मंद होता है, दिमाग को मजबूत करता है, यानि कि उनकी पढ़ने की याद करने की शमता भी बढ़ती है, साथवा, उल्टी को ये बंद कर देता है, जिहां, जी में चलाना, उल्टी जैसा लगना, मुझ का स्वाद खराब होना, ऐसा कुछ भी होने पर इन सबसे इलाइची बचाता है आपको, सांसों में होने वाली बद्बू से बचने के लिए रोज आपको इलाइची का सेवन करना चाहिए, नवा नमबर है, दिल की रक्षा करता है, जी हां, इलाइची में मौझूद घनीज तत्थो दिल की रक्षा करने में सहयक होते हैं, इलाइची खाने से पल्स रेट सही रहता है, एवं खून का संचालन बोडी में सुचारू रूप से होता है, इसके अलवा, नमबर टेन है, तनाव मुक्त बनाता है ये आपको, अगर आपको किसी बात की चिंता है, या बिना बात के आप अकिलापन में हसूस कर रहे हैं, ल इलाइची वाली चाई पीने से हार्मोन तुरंत बदल जाते हैं, और तनाव छूम अंतर हो जाता है, लेकिन इसके साथ साथ, अगर आप अत्यधिक महात्रा में सेवन करते हैं, इलाइची का तो ये फायदी की जगा आपको लोस भी कर सकता है, दोस्तों, आईए जानते हैं कि अगर आप अत्यधिक महात्रा में इस्तेमाल करते हैं, या फिर कुछ एक बीमारियों से ग्रसित हैं आप और उसके बाद इलाइची का सेवन करते हैं, तो आपको क्या क्या लोस हो सकते हैं, इसलिए लोग ध्यान रखें कि जो इन बीमारियों से ग्रसित हैं, या फिर जो में खुजली, इसकीन में रेशे, लाल धब्बे आ जाते हैं, कई लोगों को इलाइची से इलर्जी का अनुमान नहीं होता है, और वे इसे खा लेते हैं, जिससे उन्हें सांस में तकलिफ होने लगती है, इस इलर्जी के कुछ एक लक्षन हो सकते हैं, जिससे आप उन्हें प पथरी से ग्रसित हैं, जिहां, कई बार इलाइची पथरी का कारण बन जाती है, एक शूद के अनुसार पता चला है कि हमारा शरीर इलाइची को पूरी तरह से पचा नहीं पाता है, फिर अत्यधिक मातरा में इसे लेने से ये धीरे धीरे इकठे होते जाते हैं, और गाल ब इलाइची इनके साथ रियक्षन करके दूसरी परिशानी उत्पन कर देती है, या कई बार आपको दवाईओं का असर बंद हो जाएगा, अगर आप कोई दवाई लेते हैं, तो इलाइची खाने के आदत आपको छोड़ देनी चाहिए, जब आप स्वस्ता और सही हों, तभ सेवन ना करें, बस इसकी आदत ना बनाएं, एक सिमित मातरा में गरहन करें, आपको इलाइची के फायदेयों नुकसान कैसे लगे, ये एपिसोड हमारा कैसे लगा, जरूर बताइए, और इसके साथ-साथ अगर आपको अच्छा लगा हो, तो लाइक, सेयर जरूर करें, त खाना हम खाते हैं, खाना भी है हमें, लेकिन बोडी में किस चीज की कितनी मातरा होनी चाहिए, कब हमें खाना है, कब नहीं खाना है, हमें अगर पता होगा, तो हम बहुत सारी बिमारियों से वैसे ही बच सकते हैं, तो इसलिए हमारा ये प्रयास रहता है, कि जितनी भी खा करना है किस चीज का नहीं करना है इससे रिलेटेर जानकारी आप प्राप्त कर सके तो दोस्तों ऐसी ही अगली कड़ी में हम सभी जुडेंगे आप सभी के साथ एक और नई और श्रधी ले करके या फिर एक और नई जानकारी ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार द घत्रध्षा दिन बदिम है कर रहाद को और से यादेंगें जानकारी तर दॉस एक खब टकुमें जानकारी ट रहा हुआ जाली कव्ट다면 और गली को और टता है। झाल झाल